Hello everyone, welcome to the new learning video. और आज की वीडियो में हम सीखेंगे that what are the types of trading. तो इससे पहले मैंने वीडियो बना रखी है what is trading, उसमें मैंने बिल्कुल बेसिक से समझा रखा है कि trading क्या होती है, तो आप उस वीडियो को जरूर देखना। सो एनीवेज, trading के क्या टाइप्स होते हैं, तो पहला टाइप होता है day trading, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, देखो सिंपल सी चीज़ है, इसमें हम बाय यानी कि बाइंग या फिर सेलिंग करते हैं विद इन सेम डे, यानी कि हम उसी दिन में अपने बाय ऑर्डर या फिर जो सेल ऑर्डर लगा रखे हैं हम उसे क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो विद इन सेम डे हम बोल सकते हैं, इसे बोलते हैं day trading. तो देखो उसके बाद चीज़ क्या आती है, इसमें हमें क्या अच्छे से आना चाहिए, हमें टेक्निकल एनालिसिस अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि हम सेम डे पे क्या कर रहे हैं, बाय या फिर सेल कर रहे हैं, ठीक है। तो हमें अच्छे से टेक्निकल एनालिसिस आना चाहिए। अब टेक्निकल एनालिसिस क्या होता है, फंडामेंटल एनालिसिस क्या होता है, इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा डिटेल में। तो आप क्या कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, सो that जब ऐसी सी नई वीडियोस आएँ ब्रीफ में जिसमें मैंने एक्सप्लेन कर रखा हो टॉपिक्स को, तो आप उसे देख सकें। तो देखो टेक्निकल एनालिसिस अच्छे से आना चाहिए। उसके बाद हमारे पास क्या होगा, हमारे पास जो है चार्जेस प्लस ब्रोकरेज ज़्यादा लगेगी। किस केस में, day trading में। क्यों? क्योंकि देखो क्या हो रहा है, आप क्या है ऑर्डर जो है ऑर्डर्स लगाएंगे तो ऑर्डर्स ज़्यादा प्लेस करेंगे इन कंपैरिजन टू जब हम आगे देखेंगे swing trading या फिर Positional trading में, तो इसमें चार्जेस प्लस ब्रोकरेज ज़्यादा लगेंगी, ठीक है। हमें जब हम ऑर्डर प्लेस करते हैं तो हमें कुछ चार्जेस लगते हैं, तो अगर हम ज़्यादा ऑर्डर प्लेस करेंगे तो ज़्यादा चार्जेस लगेंगे। और हम डे ट्रेड कर रहे हैं तो हम मोस्टली क्या करते हैं, थ्री टू फोर ट्रेड्स लेते हैं, ठीक है। Mostly traders three to four trades लेते हैं, तो इसमें चार्जेस ज़्यादा लगते हैं एज कंपैरिजन टू बाकी जो हम टाइप देखेंगे trading के। देखो चार्जेस प्लस ब्रोकरेज ज़्यादा लगेंगी। और चीज़ क्या होनी चाहिए हमारे पास, इसमें हमें क्विक डिसीजन मेकिंग आनी चाहिए, ठीक है, क्विक डिसीजन मेकिंग। अब इसमें क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि सेम डे पे हमें क्लोज करना है अपने ट्रेड्स को, तो हम प्रॉफिट बनाकर अगर निकलना चाहते हैं तो हमें डिसीजन मेकिंग हमारी क्विक होनी चाहिए, जो हमारी क्या होगी, शॉर्ट टर्म मूवमेंट आएगी, शॉर्ट टर्म मूवमेंट आएगी ना प्राइस की विद इन सेम डे में, ठीक है, विद इन सेम डे में शॉर्ट टर्म मूवमेंट आएगी, बहुत ज़्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं आती, तो हमें उसका क्या होना चाहिए, उससे प्रॉफिट हमें बनाना चाहिए, ठीक है। अगर हम गलत हुए तो लॉस भी हो सकता है, तो इसलिए हमें शॉर्ट टर्म मूवमेंट से क्या लेना होता है, फ़ायदा लेना होता है, तो इसलिए क्विक डिसीजन मेकिंग भी हमारे पास होनी चाहिए, ठीक है। ये तो होगी हमारे पास day trading. अब हमारे पास जो नेक्स्ट चीज़ आती है, यानी कि नेक्स्ट टाइप आती है, वो होती है swing trading. तो अब हम swing trading में क्या होता है वो देखते हैं। देखो swing trading तब बोलते हैं जब हम क्या करते हैं, अपनी जो पोजीशन है या फिर ट्रेड है हम उसे होल्ड करते हैं, ठीक है, ट्रेड होल्ड करते हैं फॉर सेवरल डेज, ठीक है, कुछ दिनों के लिए या फिर कुछ वीक्स के लिए, ठीक है, उसको हम बोल देते हैं swing trading. तो इसमें क्या होगा, सबसे पहले यूज़ टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है, टेक्निकल प्लस फंडामेंटल एनालिसिस, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि दोनों का यूज़ करना ही है आपने, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं सिर्फ टेक्निकल का यूज़ करके स्विंग ट्रेड को अपनी होल्ड करते हैं, कुछ फंडामेंटल का यूज़ करके जिसमें वो बढ़िया होते हैं। तो कुछ लोग इसका कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं, ठीक है। तो टेक्निकल प्लस फंडामेंटल एनालिसिस हमें आना चाहिए। उसके बाद देखो ये किसके लिए बेनिफिट है हमें, ये जैसे वर्किंग पर्सन होते हैं, ठीक है, जो ऑफिस जाते हैं, ठीक है, या फिर स्टूडेंट्स होते हैं कुछ जो वर्किंग प्रोफेशनल हैं, उनके लिए वे अच्छी है। क्यों? क्योंकि swing trading में क्या होता है, आपने एक बार क्या किया, ट्रेड प्लेस की, ठीक है, अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग, उसके बाद आप जब तक आपको लग रहा है कि ये प्राइस आपके डायरेक्शन में जा रहा है तो आप उसे होल्ड करते हो, ठीक है। तो कुछ दिनों के लिए, हफ्तों के लिए, यानी कि आपको बार-बार देखना नहीं पड़ता अपनी ट्रेड को, ठीक है। तो बार-बार trading नहीं करनी पड़ती जैसे day trading में हम करते हैं। तो इनके लिए बेनिफिट होता है, ठीक है, इसमें swing trading में जो वर्किंग प्रोफेशनल होते हैं, ठीक है। उसके बाद चीज़ क्या आती है हमारे पास, देखो अब क्या हो रहा है, हम एक बार पोजीशन बना रहे हैं और फिर उसे होल्ड करते हैं, अगर वो पोजीशन सही चल रही है। लेकिन अगर वो हम गलत हो गए तो ऑब्वियसली हमें लॉस होगा और हम वो पोजीशन क्लोज कर देंगे। लेकिन अगर हम सही हो रहे हैं तो क्या होगा, हमने एक बार पोजीशन बनाई तो मतलब कि हमें जो चार्जेस प्लस ब्रोकरेज लग रही थी day trading में वो कम लगेगी, क्योंकि हम बार बार ट्रेड नहीं कर रहे। लेकिन day trading में हम क्या करेंगे, डेली आएंगे और ऑर्डर्स लगाएंगे, तो बार बार चार्जेस ब्रोकरेज लग रही हैं डेली, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक बार लगेगी, तो लेस लगती हैं इसमें चार्जेस प्लस ब्रोकरेज। और क्या चीज़ होती है इसमें, और चीज़ आती है हमारे पास इसमें कि ये क्या होती है, इसमें लेस स्ट्रेस होती है, क्योंकि जब ट्रेडर डेली ट्रेड करता है, डेली पैसे बनाना चाहता है, तो क्या होता है, अगर वो गलत होगा तो उसे स्ट्रेस होगी, ठीक है, अगर सही होगा तो वो खुश होगा। तो इसमें क्या हो रहा है, आप एक बार ट्रेड ले रहे हो और अगर वो आपके डायरेक्शन में चलना स्टार्ट होगी तो आपको इतनी स्ट्रेस नहीं होगी जैसे कि यहाँ पे होगी day trading में। और दूसरी चीज़ क्या होती है, इसमें हमारे पास क्या होनी चाहिए, पेशेंस। अब जब मैं पेशेंस की बात करता हूँ तो इसमें क्या होता है, मान लो आपने पैसे इन्वेस्ट किए, यानी कि आपने ट्रेड ली और क्या हुआ, थोड़ी देर के बाद आपको प्रॉफिट दिख रहा है टेन थाउजेंड रुपीज़ का, और आपके पास अगर पेशेंस नहीं होगी तो आप क्या सोचोगे कि मैं इसे कट कर देता हूँ, ठीक है, टेन थाउजेंड रुपीज़ इनफ है, मैं इसे कट कर देता हूँ। लेकिन जो एक्चुअल मूव आना हो, यानी कि जो प्राइस जाना हो, क्या पता आपको वन लाख रुपीज़ का प्रॉफिट दे जाता है, ठीक है। तो उसके लिए आपके पास पेशेंस होनी ज़रूरी है ताकि आप उस ट्रेड को होल्ड भी कर सको, ठीक है। तो ये होती है day trading और swing trading. अब जो नेक्स्ट टाइप आता है हमारे पास वो क्या होता है, वो होती है हमारे पास पोजीशन trading, यानी कि Positional trading इसे हम बोल देते हैं। तो इसमें क्या होता है, देखो जब हम पोजीशन trading की बात करते हैं तो इसमें हम अपनी ट्रेड को क्या करते हैं, होल्ड करते हैं कितनी देर के लिए, फॉर सेवरल वीक्स या फिर बोल सकते हैं मंथ्स, ठीक है, कुछ महीनों के लिए जब हम अपनी ट्रेड को होल्ड कर लेते हैं तो हम बोल देते हैं इसे पोजीशन trading. अब देखो इसमें क्या फर्क हुआ, जब आप मान लो स्विंग ट्रेड आपने अपनी होल्ड की थी, है ना, आपको लग रहा है प्राइस आपके डायरेक्शन में जाता जा रहा है, तो आप क्या करोगे, वहां बात हुई थी कुछ दिन या फिर हफ्तों की, तो आपने क्या किया, कुछ हफ्ते या फिर उस ट्रेड को महीनों के लिए होल्ड कर लिया, तो आपकी स्विंग ट्रेड आप देख रहे हो ऑटोमेटिकली किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, पोजीशन ट्रेड में, ठीक है, पोजिशनल ट्रेड में। अब देखो ये कोई चीज़ नहीं होती कि स्विंग ट्रेड या फिर पोजीशन ट्रेड कोई जैसे कोई ऑप्शन होगा जिस पर आप क्लिक करोगे किसी ब्रोकर की वेबसाइट पर, ऐसा कुछ नहीं होता। ये सिर्फ बोलने में आता है कि जो एक दिन में खत्म हो जाए उसे day trading बोलते हैं, जो कुछ दिन या फिर हफ्तों के लिए चले उसे swing trading, और जो कुछ हफ्ते या महीनों के लिए चले उसे पोजीशन trading. ये सिर्फ बोलने की बात है, ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई ऑप्शन होगा आपको वहाँ पे क्लिक करना होगा ऑर्डर प्लेस करने से पहले, ठीक है। तो देखो ये स्विंग ट्रेड ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगी पोजीशन ट्रेड में अगर आप कुछ हफ्ते की जगह कुछ महीने होल्ड कर लोगे, ठीक। तो अब इसमें चाहिए क्या होता है पोजीशन trading में, देखो अगर हमने बात की वहाँ पेशेंस की, तो इसमें तो बहुत ही ज़्यादा पेशेंस चाहिए। क्यों? क्योंकि अब आप क्या कर रहे हो, ज़्यादा देर के लिए होल्ड कर रहे हो swing trading से भी ज़्यादा, तो इसमें इससे भी ज़्यादा पेशेंस चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज़ हमारे पास क्या आती है यहाँ से, हम लॉन्ग टर्म, ठीक है, जो लॉन्ग टर्म मूवमेंट होती है प्राइस की, वहाँ से प्रॉफिट बनाते हैं, ठीक है, लॉन्ग टर्म मूवमेंट से, किसकी, प्राइस की, ठीक है। तो ये चीज़ होगी पोजीशन trading में। और दूसरी चीज़ क्या आती है, हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है। देखो जो स्मॉल प्राइस फ्लक्चुएशन होगी ना, स्मॉल प्राइस फ्लक्चुएशन, उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। अब इसका क्या मतलब हुआ, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मान लो प्राइस ऐसे ऊपर जा रहा है, ठीक है, अब प्राइस फ्लक्चुएशन हुई, ये मान लो वन मंथ के लिए प्राइस ऊपर जाता गया, उसके बाद क्या हुआ, एक हफ्ते के लिए मान लो प्राइस नीचे आया, क्योंकि प्राइस सीधा थोड़ी ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा नीचे आएगा, इस तरह से वर्क करती है मार्केट, ठीक है। तो देखो क्या होगा, वन वीक के लिए नीचे आया, उसके बाद फिर से ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, ठीक है, तो इस तरह से वर्क करती है। तो ये जो स्मॉल प्राइस फ्लक्चुएशन दिख रही है ना हमें, इनको हमें क्या करना होता है, इग्नोर करना होता है किसमें, पोजीशन trading में, क्योंकि आप बड़े टाइम के लिए होल्ड कर रहे हो ट्रेड को, तो आपको ये जो प्राइस फ्लक्चुएशन है इसमें क्या करना होगा, इग्नोर करना होगा, वरना आप यहीं पे सेल कर दोगे और जो एक्चुअल फायदा होना था आपको लॉन्ग टर्म में वो नहीं गेन कर पाओगे प्रॉफिट को, इसलिए इन्हें इग्नोर करना है। अच्छा, अब एक और चीज़ ज़रूरी आती है, देखो अब मैं बात करूँ, आपको पता होगा कि इन्वेस्टिंग में क्या होता है, इन्वेस्टिंग में भी हम क्या करते हैं, कुछ मंथ्स के लिए या फिर कुछ सालों के लिए हम क्या करते हैं, अपने ट्रेड को होल्ड करते हैं। लेकिन जो मेजर डिफरेंस है ना, जैसे मैं बात करता हूँ Positional trading या फिर इन्वेस्टिंग में, तो देखो सिंपल सी चीज़ है। इन्वेस्टिंग में क्या होता है, मैं सिर्फ बाय करता हूँ और एंड में जाके क्या कर देता हूँ, सेल, ठीक है, यानी कि सिर्फ अपसाइड को मैं अपनी बेट लगा रहा हूँ, ठीक है, कि प्राइस सिर्फ बढ़ेगा। लेकिन पोजीशन trading में क्या है, अब चीज़ डिफरेंस क्या है, देखो पोजीशन trading में आप सेल भी कर सकते हो, ठीक है, अपनी पोजीशन को, यानी कि आपको लग रहा है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ के लिए H D F C bank है जो वो गिरेगा, ठीक है, तो जब आप इन्वेस्ट करते हो तो क्या करते हो आप, जब आपका H D F C bank गिरेगा, आपने उसमें इन्वेस्ट कर रखा है, तो आपको क्या दिखेगा, आपका जो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो वो नेगेटिव में होगा, लेकिन आप उसे क्या कर सकते हो, अगर आप सेल करोगे, ठीक है, तो आप लॉस में सेल करोगे ना। लेकिन इसमें क्या होगा, अगर आपको लग रहा है ना कि H D F C bank नीचे जा सकता है, तो आप इसे सेल करके भी पैसे बना सकते हो, ठीक है। मान लो आपने दो हज़ार रुपीज़ प्राइस चल रहा है, एक एजम्पशन है, और सेल कर दिया, आपको लग रहा है नीचे जाएगा, और जब मान लो थाउजेंड रुपीज़ पर आ गया H D F C bank का प्राइस, तो आपको लगा कि इससे आगे नीचे नहीं जाएगा, तो आप यहाँ पे आके क्या कर सकते हो, बाय।
और उसके अकॉर्डिंग प्रॉफिट या फिर लॉस, लॉस तो नहीं होगा चलो यहाँ पे हमें, क्योंकि हम सही थे, हमें प्रॉफिट होगा। तो हमने कितने शेयर्स बाय किए थे, ठीक है, क्या फॉर्मूला होता है प्रॉफिट या फिर लॉस का, इस पर भी मैंने वीडियोस बना रखी है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से वर्क कर रही है कि हम सेलिंग में भी पैसे कमा रहे हैं और अगर हम बाय करेंगे तो उसमें भी पैसे बना सकते हैं, गवा सकते हैं, अगर हम गलत हुए या सही हुए उसके अकॉर्डिंग। तो ये डिफरेंस है पोजीशन trading और इन्वेस्टिंग में। और इससे जो नेक्स्ट पार्ट आता है हमारे पास trading का, यानी कि टाइप ऑफ trading का, वो होता है Scalping. तो Scalping में क्या होता है ये हम देखेंगे। तो देखो सिंपल सी चीज़ है, जब हम बात करेंगे Scalping की तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें हम स्मॉल प्राइस मूवमेंट, ठीक है, उससे फ़ायदा बनाते हैं। अब स्मॉल प्राइस मूवमेंट से क्या मतलब हुआ, यानी कि हम जो इन ट्रेड्स होती हैं Scalping में जो ट्रेड होल्ड करते हैं वो क्या होती है, कुछ सेकंड्स के लिए या फिर मिनट्स के लिए, ठीक है, यानी कि हम बिल्कुल स्मॉल प्राइस मूवमेंट से पैसे बना रहे हैं। फॉर एग्जांपल मान लो प्राइस था टेन रुपीज़ किसी शेयर का और चला गया कितना फिफ्टीन रुपीज़ पर, तो हम जो ये फाइव रुपीज़ का सिर्फ प्राइस डिफरेंस है ना, इससे क्या करेंगे, प्रॉफिट बनाएंगे, ठीक है। तो सेकंड्स या फिर मिनट्स के लिए जो हम ट्रेड को होल्ड करते हैं उसे हम बोलते हैं Scalping. अब इसमें क्या होता है, देखो पहली चीज़, हमें क्वांटिटी जो होती है इसमें ज़्यादा लेते हैं मोस्टली स्कैल्पर। क्यों? क्योंकि देखो आपने एक तरफ सोचा कि मैं दस रुपये का लूंगा और कितने का बेचूंगा हंड्रेड रुपीज़ का, तो वो तो पॉसिबल नहीं है ना कुछ सेकंड या मिनट्स में, है ना, वो रेयर चीज़ है कि कहीं हो जाए, लेकिन जनरली ऐसा नहीं होता, यानी कि इतना ज़्यादा प्राइस चेंज हो जाए। तो आप क्या करोगे, मान लो आपने यहाँ पे दस शेयर बाय करने थे, ठीक है, तो अगर इतना डिफरेंस आ भी जाता, आप ट्रेड होल्ड करते, ठीक है, विद इन सेकंड्स नहीं, मान लो विद इन डे या फिर दो तीन दिन में, तो क्या होता, टेन रुपीज़ यानी कि टेन शेयर्स इंटू डिफरेंस कितना आ गया, hundred minus ten that is ninety. So आपको प्रॉफिट होता है रुपीज़ नाइन हंड्रेड का। अब आपने सोचा कि यार मैं प्रॉफिट बनाना चाहता हूँ लेकिन थोड़े प्राइस डिफरेंस में, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे प्राइस डिफरेंस आ गया फाइव रुपीज़, ठीक है। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे Scalping में क्वांटिटी जो है ज़्यादा लेते हैं स्कैल्पर, जैसे कि यहाँ पे आपने ले ली थाउजेंड क्वांटिटी, तो क्या होगा, फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो जाएगा कुछ ही मिनट या फिर सेकंड में, ठीक है। तो देखने में तो ये बहुत अच्छी लग रही है कि ठीक है यार जल्दी फ्री होंगे, लेकिन ऐसे नहीं होता। इसके लिए आपको क्या होनी चाहिए, आपकी जो एक्यूरेसी है, एक्यूरेसी बहुत अच्छी होनी चाहिए कि आपको पता हो कि यहीं से प्राइस अब ऊपर जाएगा। क्योंकि मान लो अगर प्राइस वापस भी आता है ना, तो थाउजेंड इंटू अगर मान लो तीन रुपये भी वापस आ गया गलती से आपके जो डायरेक्शन थी उसके खिलाफ, तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ का आपको लॉस भी हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से तो आपके पास एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। और क्या चीज़ होनी चाहिए हमारे पास, देखो हम ये बोल सकते हैं ना कि जो Scalping है वो किसका पार्ट हुआ, फिर day trading का पार्ट हुआ ना, क्योंकि जो हमने बोला था कि जो ट्रेड एक दिन में खत्म हो जाती है हम उसे day trading बोलते हैं, तो Scalping उसका पार्ट हुआ। लेकिन डिफरेंस क्या है Scalping में वो आप देख पा रहे हो सिंपली। तो देखो ये होगी एक्यूरेसी। उसके बाद क्या आती है हमारे पास, सिंपली सी चीज़ हमारे पास होती है, हमें साइकोलॉजी हमारी अच्छी होनी चाहिए इसमें। क्यों?
क्योंकि मान लो आपने Scalping स्टार्ट की और आपको स्टार्ट में ही लॉस हो गया माइनस टेन थाउजेंड रुपीज़ का, ठीक है। उसके बाद आपने फिर से स्कैल्प किया, आपको प्रॉफिट हो गया एट थाउजेंड रुपीज़ प्लस, ठीक है, यानी कि माइनस हो गए टेन थाउजेंड, अब प्लस हो गए रुपीज़ एट थाउजेंड, तो अब net to net minus two thousand rupees के लॉस में हो, ठीक है। अब क्या होगा, आपकी देखो साइकोलॉजी कैसे चेंज हो रही है। पहले आप नेगेटिव फील कर रहे थे, अब पॉजिटिव कर रहे होगे। अब आपको क्या हुआ, फिर से मान लो लॉस हो गया माइनस फाइव थाउजेंड रुपीज़ का, क्योंकि Scalping क्या होती है, मल्टीपल ट्रेड्स लेते हैं ट्रेडर, ठीक है, क्योंकि विद इन सेकंड्स होती है तो एक ही बार में सारा पैसा नहीं बनाते, थोड़े थोड़े देर में थोड़ा थोड़ा पैसा बनाते हैं। मान लो अब आपको माइनस फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो गया, फिर से प्रॉफिट हो गया, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो किस तरह से आपकी साइकोलॉजी, यानी कि आप रिवेंज मोड में ना जाओ कि मुझे सिर्फ आज प्रॉफिट बना के ही निकलना है मार्केट से, वरना मैं लॉस लेके नहीं निकलूंगा। तो इसलिए आपकी साइकोलॉजी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि कब मैंने आज की trading बंद करनी है, ना कि ओवर ट्रेड करना है, ठीक है। तो आपको ओवर ट्रेड नहीं करनी है Scalping में। तो यानी कि हम बोल सकते हैं कि हम Scalping में क्या करते हैं, मल्टीपल ट्रेड्स लेते हैं जितना का पॉसिबल है प्राइस चेंज। ये नहीं आप एज्यूम कर लोगे, अगर आपको लग रहा है ना कि इस सपोर्ट से इस रेजिस्टेंस तक तीन रुपये का चेंज आ सकता है, तो आप उतना ही प्रॉफिट बनाओगे, फिर नेक्स्ट कोई अपॉर्चुनिटी देखोगे, फिर उतना प्रॉफिट बनाओगे। तो मल्टीपल ट्रेड्स होगी, तो अगर बार बार trading होगी तो ऑब्वियसली ब्रोकरेज प्लस जो हमने चार्जेस की बात की थी वो भी क्या होंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, राइट, वो भी ज़्यादा हो जाएंगे इसमें Scalping में। तो देखो ये सिंपल सी चीज़ होगी, इसे बोलते हैं हम Scalping। ये मोस्टली बाद में करते हैं ट्रेडर जिनकी एक्यूरेसी अच्छी हो जाती है। तो अगर आप बिगिनर हो, आपने ये स्टाइल जो है वो trading का नहीं फॉलो करना, ठीक है। तो ये हमने सीखा कि कितने कितने टाइप की हमारी क्या होती है, types of trading होती है। पोजीशन trading क्यों ये अलग होती है इन्वेस्टिंग से, ठीक है। Scalping सीखी, day trading सीखी और swing trading, ठीक है। तो आगे जो मैं वीडियोस है वो बनाऊंगा टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल, और वैसे ही मैंने एक सीरीज़ बना रखी है वीडियो सीरीज़, जिसमें मैंने Stock Market के बारे में बेसिक से एडवांस लेवल तक बताया है, ठीक है। तो और भी वीडियोस उसमें मैं ऐड कर रहा हूँ, तो आप उन वीडियोस को भी जाके देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा उसका। और अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, सो that उन्हें भी नॉलेज आए। मार्केट नॉलेज फ्री में आपको नॉलेज मिल रही है, यही कुछ लोग कोर्स बना के देते हैं, तो अगर आपको ये फ्री नॉलेज मिल रही है तो उनके साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.